Hello and welcome Sports Hour. इस वीडियो में बात करेंगे हम नेपाल के ओडीआई world cup qualifier के Fixtures के बारे में। जैसा कि यार कल आपने देखा कि आईसीसी ने world cup के Fixtures का क्वालिफायर का ऐलान भी कर दिया और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यार नेपाल के क्या Chances है कि क्या नेपाल की टीम इंडिया में होने वाले world cup के लिए क्वालिफाई कर सकते हैं, नहीं कर सकती। और जिस तरीके से Fixtures आया, आप बोलोगे कि यार थोड़ा टफ है, इतना ईजी नेपाल के लिए रहने वाला नहीं है कि आप वहां पर क्वालिफाई कर जाओ। अगर हम पहले बात करें तो आपको ग्रुप के बारे में बता देते हैं कि ये नेपाल की टीम कौन से ग्रुप में है अभी। अगर आ जाए तो आप पीछे फोटो चला सकते हो ग्रुप वाली। अगर आप ग्रुप ए की बात करते हो यहाँ पर तो वेस्ट इंडीज है, जिम्बाब्वे है, नेदरलैंड्स है, नेपाल है, यूएसए है। फिर आप ग्रुप बी की बात करोगे तो श्रीलंका है, आयरलैंड है, स्कॉटलैंड है, ओमान है, यूएई की टीम है। लेकिन बात करते हैं ग्रुप ए की, जिसमें भाई आपकी नेपाल की टीम शामिल है, वेस्ट इंडीज, जिम्बाब्वे, नेदरलैंड्स और यूएसए। आप सोच रहे हो कि यार यूएसए को तो नेपाल की टीम हरा देगी, लेकिन यार नेदरलैंड्स और जिम्बाब्वे, वेस्ट इंडीज को हराना नेपाल के लिए थोड़ा टफ रहेगा, क्योंकि जिस तरीके से आप देखते हो कि वेस्ट इंडीज के पास ओडीआई वाले उस तरीके से प्लेयर है वहां पर, शाई होप की आप बात कर रहे हो, वहां पर निकोलस पूरन की आप बात करते हो, और जिम्बाब्वे की टीम एक भाई अपनी कंडीशन में खेलेगी तो एक बेनिफिट आपको उसका भी मिलता है कि कंडीशन में खेलने का। उनके पास टीम भी कोई, कोई कमी नहीं है वहां पर। क्रेग एरविन आप देख रहे हो, मुजरबानी को आप देखते हो, अभी पाकिस्तान एक अगेंस्ट जो सीरीज जिम्बाब्वे खेल रही है उनके प्रैक्टिस के लिए अच्छा किया आपको यार प्रैक्टिस करने का अच्छा मौका उस तरीके से मिल रहा है। जो आपके प्लेयर्स है आप कहने क्वालिफायर की उस तरीके से प्रैक्टिस कर जाओगे मैचेस की और आप पर उस टाइम इतना प्रेशर नहीं होगा। लेकिन नेदरलैंड्स और यूएसए को यहाँ पर नेपाल की टीम हरा सकती है। और जो आपको क्वालिफायर का Fixtures भी पता है कि टॉप थ्री की टीमें आपके सुपर सिक्स के लिए वहां पर क्वालिफाई कर जाएगी। आप सुपर सिक्स में तो चले जाओगे, लेकिन उसके बाद क्या? उसके बाद ये है कि भाई आपके लिए काफी टफ चुनौती है कि आप क्या वेस्ट इंडीज और जिम्बाब्वे को आप वहां पर बीट कर सकते हो। ये है कि आप बोलोगे यार एसीसी प्रीमियर कप में तो नेपाल की टीम ने काफी अच्छा खेला भी है वहां पर, चाहे आप यूएई की बात करो चाहे आप ओमान की बात करो, उनके अगेंस्ट आपके नेपाल ने काफी अच्छा करा। लेकिन Chances की हम जब बात करते हैं, एक बार हमें इनके Fixtures, Fixtures का आपको बता देते हैं क्या Fixtures है। आप दूसरी फोटो चला सकते हो, नहीं नहीं इससे अगली वाली,
Squad.
हाँ हाँ ये भाई आपके नेपाल के Fixtures है मैच के। आपको अभ्यास मैच खेलने हैं अगेंस्ट यूएई के अगेंस्ट खेलना आपको तेरह जून को, फिर उसके बाद ओमान के साथ आपको पंद्रह जून को खेलना है कि आप प्रैक्टिस का आपको मौ-, मौका मिलेगा। और आपने यूएई और ओमान की टीम को भाई आपने फिलहाल के फिलहाल में आपने अच्छी तरीके से हराया है। लेकिन यार जब आप यहाँ पर देख रहे हो जिम्बाब्वे को आपको अट्ठारह जून को जिम्बाब्वे से खेलना आपको, फिर यूएसए से आपको खेलना है, वेस्ट इंडीज से आपको खेलना है, नेदरलैंड्स से आपको खेलना है। नेदरलैंड्स और यूएसए की जो टीम है भाई उन्हें आप वहां पर हरा सकते हो, लेकिन वेस्ट इंडीज और जिम्बाब्वे को हराना आपके लिए बहुत टफ है, क्योंकि आप देखते हो यार ये वेस्ट इंडीज वेस्ट इंडीज की टीम, जिम्बाब्वे की टीम लगातार अच्छा खेल भी रही है। और ओडीआई क्रिकेट में जिम्बाब्वे की बात करते हैं, बांग्लादेश के अगेंस्ट आपने देखा किस तरीके से उन्होंने सीरीज जीती, ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट जिम्बाब्वे की टीम काफी अच्छा खेली, वहां पर जीती, वहां पर एक, एक ओडीआई मैचेस जीती। इंडिया को भी लगभग आपकी जिम्बाब्वे की टीम ने हरा दिया था, लेकिन वहां पर वो लास्ट में फिनिश नहीं कर पाई। तो सिर्फ इसलिए भाई थोड़ा टफ है नेपाल के लिए कि जिम्बाब्वे और वेस्ट इंडीज को आप हरा पाओ। लेकिन ये कि नेपाल का क्रिकेट भाई बेटर ही कर रहा है। आप एसीसी इमर्जिंग कप के लिए आप क्वालिफाई कर गए, वहां पर एशिया कप के लिए आप क्वालिफाई कर गए हैं। वहां पर जो इनकी भाई टीम स्कोर का ऐलान भी हुआ इनका, वहां पर आप टीम में आपको बता देता हूं क्या भाई पॉसिबिलिटीज है, क्या प्लेयर्स है इनके जो लगातार नेपाल के लिए अच्छे कर रहे हैं। एक बार रजत आप टीम चला दो यार इनकी। ये भाई इनका नेपाल का प्रिलिमिनरी Squad है जो नेपाल ने ऐलान कर दिया। वहां पर आप कुशल भुर्तेल को आप देखते हो, आसिफ शेख को आप देख रहे हो, ज्ञानेंद्र मल्ला को आप देख रहे हो, रोहित पौडेल है, कुशल मल्ला है, आरिफ शेख है आपके, दीपेंद्र सिंह है आपके, गुलशन झा है, सोमपाल कामी, करण केसी, संदीप लामिछाने, भीम सरकी है आपके, ललित राजवंशी आपके। और भाई जो आप बात करते हो ना आसिफ शेख की आप बात कर रहे हो, वहां पर रोहित पौडेल की बात करते हो, संदीप लमिछाने, करण से करण केसी और सोमपाल कामी, इन प्लेयर्स ने लगातार अभी तक अच्छा किया आपने। जो एसीसी प्रीमियर कप आपने वहां पर देखा था कि वहां पर रोहित पौडेल की पारी, आरिफ शेख की पारी, संदीप लमिछाने वहां पर लगातार अच्छा कर रहे हैं, लेकिन कंडीशन का फर्क है। आपको नेपाल जैसी कंडीशंस वहां पर नहीं मिलेगी आपको जिम्बाब्वे के अंदर। वहां पर एक पेस बॉलर्स के लिए वहां पर मददगार चीजें रहती है आपके। जो है यार, जो हम करण केसी की बात कर रहे हैं, हम सोमपाल कामी की हम बात कर रहे हैं वहां पर कि यार थोड़ा लगता है कि आपके सारा दारमदार ना रोहित पौडेल, आपके संदीप लमिछाने हो गए, आपके फिर करण केसी हो गए, गुलशन झा हो गए, आरिफ शेख हो गए, इनके ऊपर दारमदार है। आपको वर्ल्ड की बेस्ट टीमों के अगेंस्ट खेलना, वेस्ट इंडीज, श्रीलंका, जिम्बाब्वे, भाई वेस्ट इंडीज और श्रीलंका की टीम तो आपकी वर्ल्ड कप चैंपियन चैंपियन रह चुकी है, और आप किस तरीके से प्रेशर हैंडल वहां पर कर पाते हो जो थोड़ा आपके लिए टफ है। लेकिन देखो उलटफेर होते हैं, आपने देखा कि जिस तरीके से अफगानिस्तान की टीम, बांग्लादेश की टीम अपने खेल के स्तर को हमेशा डेवलप किया है। जो बांग्लादेश और वेस्ट इंडीज आपको पहले दिखती थी, बांग्लादेश और अफगानिस्तान की टीम आप देख सकते हो, आज बांग्लादेश और अफगानिस्तान की टीम भाई किसी भी टीम को वहां पर हरा सकती है। तो ये कि नेपाल को भी ये करना है कि आपको ठीक है अगर आप हार भी जाते हो और आपको एक्सपीरियंस तो मिलेगा ना। आप 2024 के world cup में आप देख रहे हो कि 20 टीमें world cup में खेलेगी, वहां पर आप क्वालिफाई कर सकते हो। 2027 के world cup में साउथ अफ्रीका में जो world cup है वहां पर आपकी 14 टीमें खेलेगी, तो आपको सारा ध्यान वहां पर होना चाहिए। अगर आप यहां पर भाई कुछ उलटफेर करने में कामयाब रहे और आपके लिए अच्छी चीजें ये कि आपको ना भाई बड़ी टीमों के खिलाफ खेलने के मौके मिलेंगे, वरना नेपाल हो गई आपकी, यूएई हो गई आपकी, ओमान हो गई, इन टीमों को मौका नहीं मिल पाते। नजरें वही यार नेपाल की टीम के संदीप लमिछाने, आरिफ शेख हो गए, रोहित पौडेल हो गए, इनके कप्तान, सारी नजरें उन पर ही होगी। और आई विश आई होप ये भी है कि भाई मुझे उम्मीद है कि नेपाल यहाँ पर अच्छा कर जाए, क्योंकि आप सुपर सिक्स में तो आप जगह बना जाओगे, क्योंकि फिलहाल आपने नेदरलैंड्स को भी आपने हराया, यूएसए की टीम के अगेंस्ट भी आपने अच्छी परफॉर्मेंस दी है, और नेपाल की टीम में वो भाई क्वालिटी एबिलिटी है कि वो टीम भाई वहां पर उलटफेर कर सकती है। अब कुछ सवाल ले लेते हैं भाइयों के, जो अगर कुछ सवाल आ रखे होंगे तो।
और ये यार देखो, कोई इंडिया की टीम जब 1983 world cup जीती थी, ऐसा नहीं था कि बहुत स्ट्रॉन्ग टीम थी वहां पर, और आप एक एक स्टेज आगे बढ़ते हो लगातार। अगर आप भाई अपने खेल में थोड़ा सुधार करोगे, आप गेम गेम प्लान अच्छे रखोगे तो आपकी टीम वहां पर उस तरह से क्वालिफाई कर सकती है।
वो टीम भाई वहां पर।
एमडी जसीर कह रहे हैं नेपाल कॉलिंग फीचर। अनिल पोखरेल कह रहे हैं नेपाल के साथ आईसीसी ने ठीक नहीं किया, अभ्यास मैच फुल मेंबर के साथ नहीं दिया। भाई आप वहां पर देखते हो उस तरीके से, अगर Fixtures भी आप देख रहे हो, यूएई हो गई, ओमान हो गई, आप कह सकते हैं कि आप वेस्ट इंडीज, जिम्बाब्वे या आप वहां पर श्रीलंका के साथ उन्हें मैचेस दे सकते थे और वो आपके लिए थोड़ा अच्छा रहता। लेकिन यूएई और ओमान की भी कोई हल्की टीम नहीं, आप देख रहे हो लगातार इनके मैचेस हो रहे हैं और यूएई और आपके ओमान की टीम लगातार नेपाल को फाइट भी दे रही है। तो भाई यही स्केड्यूल पे आप बोल सकते हो। लेकिन ये ना अब जिम्बाब्वे हो गई, आपकी वेस्ट इंडीज हो गई, आपको जब इनसे आप ग्रुप में वहां पर खेलोगे तो आपको एक्सपीरियंस तो वहां पर मिलता है। और नेपाल अभी ये कि सीख रही है यार, ऐसा नहीं है कि नेपाल वहां पर अगर वहां पर क्वालिफाई कर गई है तो नेपाल की बहुत बड़ी टीम हो गई। अभी एक ही वहां पर सीख रही है भाई और बेटर और अच्छा करेगी। जब अफगानिस्तान ने भी दो हज़ार दस का टी ट्वेंटी world cup खेला था तो ऐसा नहीं आप एक दो साल, और यार क्रिकेट थोड़ा अलग गेम है कि अब जब बांग्लादेश को आप देखते हो उन्नीस सौ निन्यानवे के world cup में उन्होंने पाकिस्तान को वहां पर हरा दिया था, लेकिन आप पिछले चार पांच साल से आप देखते हो कि बांग्लादेश की टीम कितनी बेटर हुई है और उसी तरीके से नेपाल की टीम भी भाई यहां से आगे बढ़ेगी। पॉसिबिलिटी आप जिम्बाब्वे को अगर हराओगे तो आपको और ज्यादा कॉन्फिडेंस मिलेगा कि यार एक टेस्ट खेलने वाले देश को हमने हरा दिया वहां पर। मोहन भाई कह रहे भाई इस बार नेपाल चौक नहीं कर कर देगी, बहुत बार हो चुका है world cup possible, no choke this time, J Pashupatu J Pashupatinath. भाई सही बात है, चौक मैं चौक के नहीं कह रहा कि नेपाल यहाँ पर चौक कर देगी, लेकिन अब जब पॉसिबिलिटी की आप बात करते हो वहां पर जिम्बाब्वे या वेस्ट इंडीज, वेस्ट इंडीज कोई हल्की टीम थोड़ी यार वहां पर आप देखते हो वहां पर आपके निकोलस पूरन है, रोमन पावेल है, आपके साई होप है जो लगातार अच्छा खेल भी रहे। जिम्बाब्वे की टीम, जिस टीम ने अभी बांग्लादेश को हरा दिया, आप ऑस्ट्रेलिया को हरा रही है वो टीम, और उनके पास प्लेयर है क्रेग एरविन, सिकंदर रजा। तो ये कि भाई आप ज्यादा उम्मीदें, मतलब हर कोई अपने देश से ये उम्मीदें लगाता है कि हमारी टीम world cup खेल जाए, लेकिन अब ज्यादा उम्मीदें लगाना वहां पर बेकार है, क्योंकि आपको समझना चाहिए कि नेपाल की टीम अभी सीख रही है, जो West Indies, Zimbabwe, Sri Lanka, Netherlands, Scotland, Ireland, ये भाई कहीं से भी हल्की टीम नहीं है, इन्होंने भी लगभग पंद्रह पंद्रह बीस बीस साल बाद जाके बेटर हुई है। तो आपकी नेपाल की टीम ने तो पिछले दो तीन सालों में यार काफी अच्छा कर भी दिया, चाहे आप एशिया कप के लिए क्वालिफाई की बात करो, चाहे एसीसी इमर्जिंग कप के लिए क्वालिफाई की बात करो, वहां पर लगातार बेटर क्या नेपाल, और ये बेटर ही करेगी। देखो आप हार हारो या जीतो, आपको सीखने को लगातार मिलता ही रहेगा। अभी कमल सिंह कह रहे जिम्बाब्वे क्रिकेट बोर्ड के बारे में बताओ। भाई जिम्बाब्वे की पिछले दो साल से बेटर ही कर रहा हूं वहां पर, जिस तरीके का परफॉर्मेंस उनकी देख रहे हो, प्लेयर उनके पास मिल रहे हैं। मुजरबानी की बात करो आप, नगारवा की आप बात करते हो वहां पर, सिकंदर रजे की हमने बात करी वहां पर, तो जिम्बाब्वे की टीम भी बेटर हुई है। और मैं इस, इसलिए तो कहता हूं, जब आप केन्या की बात करते थे, अब या बाकी की टीमों की आप बात करते थे, जो आज की स्कॉटलैंड हो गई, आयरलैंड हो गई, आपके नेपाल हो गई, या नेदरलैंड्स नेदरलैंड्स हो गई, आपके आयरलैंड्स हो गई, तो वो टीम हल्की नहीं कहीं से भी, वो टीम थोड़ी मजबूत टीम है। और आपको मैं इसलिए कह रहा था कि आईसीसी को कम से कम चौदह टीमों को टूर्नामेंट रखना चाहिए। यार 2019 में आपकी दस टीम है, 2023 में आपकी दस टीम है, जो बाकी की टीमों ने सीखने को क्या मिलेगा? आयरलैंड, नेदरलैंड्स, आपकी जिम्बाब्वे, स्कॉटलैंड अपने दिन भाई किसी भी टीम को हरा सकती है, फिर तो आपका ओडीआई क्रिकेट पीछे ही जाएगा ना। पहली बात तो आजकल ओडीआई क्रिकेट का थोड़ा ये हो गया कि भाई लोगों ने थोड़ा देखना कम कर दिया। जब तक आप प्रमोट नहीं करोगे क्रिकेट को उस तरीके से, तो फिर वही आठ दस टीमें खेलती रहेगी वहां पर। पर आप बात करते हो कि दस टीमों में कॉम्पिटिशन और आपको बोरिंग मैचेस नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन चौदह टीमों वाला फॉर्मेट काफी अच्छा रहता है। जो आपके नेपाल, नेदर नेदरलैंड्स हो गई, जिम्बाब्वे की टीम हो गई, यार उन्हें कम से कम मौका तो मिलेगा ना बड़ी टीमों से खेलने का, वरना मौका उस तरीके से नहीं मिल पाता वहां पर। मोहन भाई कह रहे ICC discriminate Nepal not giving warm up against full member. भाई उसका बारे में बताया कि आपके Fixtures उसी तरीके के होते हैं, लेकिन ये है कि यूएई हो गई, ओमान हो गई, कोई हल्की टीम नहीं है, आपको उनके साथ भी खेलोगे तो आपको वहां पर वार्म अप में थोड़ा कुछ ये कि आप बेटर करते हो तो कॉन्फिडेंस आप लेकर वहां पर जाओगे। और यार ये था कि नेपाल इस वीडियो में ये बताया कि नेपाल के जो Fixtures है, नेपाल की क्या पॉसिबिलिटीज है, Chances उतने ज़्यादा Chances नहीं है, अगर सच बताओ आपको मुश्किल है कि आप वहां पर जिम्बाब्वे, श्रीलंका या वेस्ट इंडीज को बीट कर जाओ, लेकिन उम्मीद ये है कि नेपाल की टीम अच्छी करे। और यार आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो यार please like share and subscribe करना ना भूले। जय हिंद, जय भारत।